गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है टेंथ अक्टूबर। मैं secretary DLSA Sirmaur world mental health day के उपलक्ष्य में आज आपसे स्क्रीन पे दिए गए बातों को, डाटा को एक्स्ट्रापोलेट करते हुए अपने सारे स्टेक होल्डर्स को सेंसिटाइज करने के उद्देश्य से और नालसा के तहत जारी बुकलेट्स में जो मेंटली डिसेबल्ड या स्पेशली एबल्ड लोगों के राइट्स हैं, right to free legal aid है, इन सब के बारे में आपसे कुछ डिस्कशन करूंगा। आपको ये जान के हैरानी होगी कि ठीक एक महीना पहले यानी 10 सितंबर को हम वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे भी मनाते हैं और सुसाइड का मेंटल हेल्थ से बहुत लेना देना है। अगर मैं आपको बताऊं कि सबसे ज़्यादा कोरोना में जो वल्नरेबल है, आज ही के न्यूज़पेपर में आया है, तो वो है यूथ 19 साल से नीचे। जहां हमें लगता है कि यूथ हंकी डोरी है, बिंदास है, उसके पास तो एज है, ताकत है, ये तो केवल कोई हैंडीकैप होता है या कोई बुज़ुर्ग होता है जिसको डिप्रेशन आता है, मगर ऐसा नहीं है। आर्यन खान, मुनमुन धमेचा या अरबाज मर्चेंट के केस में भी हमने देखा कि 15 से 29 साल के ग्रुप के बच्चे सबसे ज़्यादा ड्रग के शिकार हो रहे हैं। 34% ऑफ सुसाइड अगर भारत में होता है तो इसी एज ग्रुप का। जी हाँ, आपने ठीक सुना, 15 से 29 यानी प्राइम एज, जब आप ज़िंदगी में सब कुछ अचीव करते हैं, आपका टीनेज 13 से लेकर 18 और 19 तक चलता है और इसी दौरान अगर आपको चैनलाइज ना किया जाए तो जो 70,000 एवरेज थॉट्स आपके दिमाग से आते हैं उसमें 90% डिफ़ॉल्ट मोड में, जिस तरह रोज़ गार्डन में वीड्स उगते हैं, आपके दिमाग में नेगेटिव थॉट्स आते हैं। दीपिका पादुकोण ने जब इसको एक्सेप्ट किया, सुशांत राजपूत के भी केस में हमने सुना कि उसकी बहन और उसकी गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती उनको ड्रग्स प्रिस्क्राइब किया करते थे ताकि उनके माइंड में जो थॉट्स चलते हैं, नेगेटिव थॉट्स, जिससे कि ब्रेन डेल्टा वेव की जगह बीटा वेव सिक्रेट करने लगता है। और साइंटिफिकली अगर मैं आपको कहूँ तो ज़्यादा बीटा वेव सिक्रेट होने पर इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। 2015 यानी कि आज से केवल 6 साल पहले भारत में इक्यावन हज़ार सात सौ बानवे, जी हाँ, 51,792 यूथ ने सुसाइड किया।
और ये जो डेटा है ये डरा देने वाले हैं, शॉकिंग हैं, फ्लैबरगैस्टिंग हैं। आठ परसेंट जो सुसाइड होता है वो वो लोग करते हैं जो सिजोफ्रेनिया से शिकार होते हैं। हम अल्जीमियर सिजोफ्रेनिया को बीमारी ही नहीं मानते। हम ये मानते हैं कि केवल फिज़िकल डिसेबिलिटी जो है उसी में ओपीडी और आईपीडी और सर्जन की फैसिलिटी होती है। मेंटली तो खुद को हम एक्सरसाइज करके थोड़ा घूम के ठीक कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं। मेंटल हेल्थ एक्ट को मेंटल हेल्थ केयर एक्ट कहते हैं अब, जो 1987 का कानून था वो 2017 में बदल दिया गया और यूनाइटेड नेशन के कन्वेंशन को साइन करने के कारण ऐसा हुआ, जिसमें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ये कहा कि हर पाँच में से एक आदमी को साइकोलॉजिकली सिक कहा जा सकता है। कुछ दिन पहले हमने DLSA SIRMAUR के चैनल में डिसेबिलिटी एक्ट 2016 पर भी सेक्शन टू जेड सी का डेफिनेशन पढ़ा, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी की डेफिनेशन को पढ़ा, मेंटल रिटार्डेशन और कई तरह की बीमारियाँ मेंटल इलनेस में ना आकर फिजिकल डिसेबिलिटी एक्ट 2016 में कवर होती है। मोटे तौर पर आप ये समझ लें, जिनका परमानेंटली कोई इलाज नहीं हो सकता वो फिजिकल डिसेबिलिटी एक्ट है, लेकिन जिसका इलाज पॉसिबल है वो है मेंटल हेल्थ एक्ट का सब्जेक्ट मैटर। जी हाँ, आपने ठीक सुना। अगर सुशांत राजपूत की तरह किसी भी यूथ को बहुत डिप्रेशन आता है, सुसाइड के थॉट्स आते हैं और वो सुसाइड कर ले तब तो वो मर जाएगा, लेकिन अगर वो बच जाए तो सेक्शन 309 इंडियन पिनल कोड। और यही ऑनरेबल जस्टिस चंद्रचूड़ जी ने नवतेज जौहर में कहा, ये बहुत ही इनह्यूमेन है। बता दूं, मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017 में डिसेबिलिटी एक्ट 2016 की तरह ओवरऑल 360 डिग्री एंगल से होलिस्टिक इंक्लूसिव एजुकेशन पे, कम्युनिटी लाइफ पे, और तो और आपके मेंटल राइट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 21 के रूप में, 15 के रूप में दिया है, उसको एक्नॉलेज किया है। आपके साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जा सकता। अगर आप किसी सिरमौर में इस तरह से घूम रहे हैं जैसे वॉन्डरिंग आप घूम रहे हैं इधर उधर घुमक्कड़ की तरह, अपना टेक केयर नहीं कर सकते, खुद को चोट पहुंचा सकते हैं या किसी और को, और अगर आपके परिवार वाले नेगलेक्ट करते हैं, ये दो अलग अलग विषय है। अगर तो परिवार वाले नहीं हैं तो पुलिस वाले की सेक्शन 100 में ये ड्यूटी है कि वो उसको ले जाएं हाफ वे होम में या किसी ऐसी सेफ जगह, सेफ कस्टडी में। और अगर आपके फैमिली ही आपको नेगलेक्ट करती है तो फिर पुलिस वाले की ड्यूटी है उसको मेडिकल कस्टडी के लिए नियरेस्ट मजिस्ट्रेट से 10 दिन की कस्टडी लें, और ये मजिस्ट्रेट साहब अपना ओपिनियन ना देकर मेडिकल एक्सपर्ट के ओपिनियन पर ये तय करें कि परमानेंट इलाज की ज़रूरत है या नहीं। और सारे हॉस्पिटल्स को ये कहा गया है कि जहाँ पर भी मेंटल हेल्थ इस्टेब्लिशमेंट है वो सब, ये कोई भी बायसनेस ना रखें कि हमारे पास ओपीडी और आईपीडी फिजिकल डिसेबिलिटी के लिए तो होगा, करोड़ों का बजट हम कैंसर या बाकी फिजिकल डिसेबिलिटी या किसी बीमारी के लिए तो खर्चेंगे, पर मेंटल हेल्थ के लिए साइकेट्रिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के लिए हमारे पास बजट नहीं है। आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 का ध्यान रखते हुए ये कहा गया है कि मेंटल हेल्थ को उतनी ही प्रायोरिटी मिले जितनी कि फिजिकल हेल्थ को। और मैं आपको बता दूं, हर 60 मिनट में एक स्टूडेंट भारत में सुसाइड कर रहा है। जी हाँ, हर एक घंटे में एक स्टूडेंट का मतलब ये देश ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन और यंगेस्ट जनरेशन का देश है। और अगर हर 60 मिनट में एक स्टूडेंट सुसाइड करता है, 8% सुसाइड जो है वो सीजोफ्रेनिक लोग करते हैं, 42.5% कॉरपोरेट एम्प्लॉयज़ भी अगर डिप्रेशन के शिकार हैं और 5 करोड़ इंडियंस डिप्रेशन के शिकार हैं, जो कि मेजर कॉज ऑफ सुसाइड का है। और केवल 2015 में हम इक्यावन हज़ार सात सौ बानवे यूथ लूज़ कर रहे हैं, तो हमें समझ लेना चाहिए कि देश का जीडीपी, देश का ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सबसे बड़ा रिसोर्स हम वेस्ट कर रहे हैं। Make in India, youth India, ये सब चीज़ें नीरज चोपड़ा और हमारे यूथ जितने भी हैं इतना बढ़िया काम कर रहे हैं। ओलंपिक से लेकर आईपीएल तक हम अचीवमेंट देख सकते हैं। लेकिन उसी सक्सेस में अगर हम अपने मटेरियल सक्सेस के साथ इमोशनल एनर्जी पे, इंटेलेक्चुअल एनर्जी पे वर्क ना करें, सोशल क्वेश्चन पे वर्क ना करें, तो डिप्रेशन आ रहा है। ये व्हाट्सएप, ये सोशल मीडिया, ये ट्विटर जाने अनजाने अगर हम चैनलाइज ना करें यूथ की एनर्जी को तो कर्स बनता जा रहा है। फेसबुक से लाइक ना मिलने पर यूथ का सुसाइड करना, फादर या मदर ने स्मार्टफोन से डिप्राइव किया तो सुसाइड करना, नंबर मेरे कम आ गए सुसाइड करना, मेरे से घर में बैठे बैठे स्कूल में पढ़ाई नहीं हो पा रही, ऑनलाइन में पढ़ नहीं पा रहा, मेरे को डिप्रेशन आ रहा है, सुसाइड करना, पबजी खेलते खेलते, ब्लू वेल का गेम खेलते खेलते सुसाइड करना, बंदूक लेकर स्कूलों में चले जाना और एक दूसरे पे गोली मारना, ब्रेकअप्स और इस तरह के टीनेजर वाली चीज़ें बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग हैं। और हमें विचलित होने की बजाय WORLD MENTAL HEALTH DAY में मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017 के मैंडेट को ध्यान रखते हुए उतनी ही सीरियसनेस से इसको लेना चाहिए जितनी कि फिजिकल डिसेबिलिटी। और देश में पर्याप्त मात्रा में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट की भर्ती करवाना अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की ड्यूटी है। लंबा वीडियो ना करते हुए हम डाटा को एक्स्ट्रापोलेट जारी कर रखेंगे अपने सेकंड पार्ट में, और हम जानेंगे कि 17% वर्ल्ड के सारे स्टूडेंट्स, केवल इंडिया के नहीं वर्ल्ड के सारे स्टूडेंट्स जो हैं अगर सुसाइड करते हैं तो वो भारत का परसेंटेज आता है हर 100 में से 17 इंडियंस होते हैं। और एक सौ पैंतीस हज़ार इंडियंस जो हैं जी हाँ, ठीक सुना आपने, one lakh thirty five thousand Indian जो हैं अपना जीवन खुद ले लेते हैं। फार्मर सुसाइड, स्टूडेंट सुसाइड, ये सब चीज़ें जब तक अपने घर में ना हो, हमें लगता है कि ये चीज़ें केवल डेटा में बरगलाने के लिए है। बिल्कुल नहीं, इसको सीरियस लें, मगर विचलित होकर नहीं, बल्कि सॉल्यूशन के साथ। WORLD MENTAL HEALTH DAY 10 अक्टूबर को सेलिब्रेट कैसे करना है, mental health act two thou-, mental health care act 2017 में क्या सुसाइड करना अब अपराध नहीं रहा, नवतेज जौहर की जजमेंट या फिर सुप्रीम कोर्ट में रेड जिंक्स की जजमेंट में अब 115 और 120 के तहत क्या 309 इनइफेक्टिव हो रहा है, इन सबको जानने के लिए मिलते हैं सेकंड पार्ट में।